इस लेक्चर में Kanya Shiksha Pravesh Utsav Scheme के बारे में डिस्कस करेंगे और ये भी डिस्कस करेंगे कि गवर्नमेंट ने क्या-क्या कदम उठाए गर्ल एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए। हर साल मेंस में क्वेश्चन पूछा जाता है इस तरह का। ये जीएस पेपर वन के लिए इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर टू के लिए भी इंपॉर्टेंट है। इंडियन गवर्नमेंट ने अभी ministry of women and child development ने ये स्कीम लॉन्च की है, Kanya Shiksha Pravesh Utsav scheme. International women day होता है आठ मार्च को, उसकी ईव पे लॉन्च किया। ईव का मतलब होता है जैसे आज का दिन है, आज नौ मार्च है, ठीक है, नौ मार्च की जो शाम होगी ईव, नौ मार्च से पहले की, आठ मार्च की शाम, यानी कि आठ मार्च की शाम को बोलेंगे नौ मार्च की ईव, यानी कि इंटरनेशनल वुमन डे की ईव हो गई सात मार्च की शाम। तो तब ये लॉन्च की स्कीम किस लिए, क्या टारगेट है इस स्कीम का, मेन फीचर क्या है इस स्कीम के? मेन फीचर हैं कि जो ऐसी गर्ल हैं जो स्कूल से ड्रॉप आउट हो गई हैं, यानी कि जिन्होंने स्कूल छोड़ दिया है, उनको दोबारा से बैक लेके आना है स्कूल में, एजुकेशन सिस्टम में, ताकि उनकी पढ़ाई पूरी हो सके। जो राइट टू एजुकेशन एक्ट का जो टारगेट है वो फुलफिल करना है, यानी कि गर्ल को एजुकेशन प्रोवाइड करना है। Ministry of women and child development ने स्कीम को लॉन्च किया है और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ मिलके, शिक्षा मंत्रालय के साथ मिलके लॉन्च किया गया है स्कीम को। दो मिनिस्ट्री इसमें है, याद रखना है, वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। इश्यूज क्या है वुमेन एजुकेशन में, क्या क्या परेशानियां हैं? एक तो भाई साहब गैप इन अपर प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूलिंग में। अपर प्राइमरी मतलब पांचवी से ऊपर और सेकेंडरी स्कूलिंग मतलब दसवीं, तो यहाँ पे गैप देखने को मिलता है। लेकिन देखो नाइनटीन नाइंटी से, उन्नीस सौ नब्बे से फीमेल एनरोलमेंट ज़्यादा बढ़ा है, यानी कि ज़्यादा एडमिशन हुए फीमेल के, लेकिन अभी तक भी गैप बहुत ज़्यादा है लड़कों की अपेक्षा, लड़के ज़्यादा हैं लड़कियां कम हैं। नेक्स्ट इशू प्रॉब्लम है हाई ड्रॉप आउट रेट्स। ऐसा होता है गर्ल एजुकेशन क्या है, बीच में पढ़ाई छोड़ देती हैं आठवीं दसवीं बारहवीं तक, तो ड्रॉप आउट ज़्यादा देखने को मिलता है बॉयज़ की अपेक्षा। नेक्स्ट प्रॉब्लम है इंटर स्टेट वेरिएशन। बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जिन्होंने तरक्की की है, जैसे बिहार, राजस्थान, इनमें ज़्यादा अभी फीमेल एनरोलमेंट देखने को मिला है ज़्यादा, यानी कि लड़कियों ने ज़्यादा एडमिशन लिए हैं स्कूल वगैरह में। लेकिन फिर भी ये जो अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं स्टेट, उनसे काफ़ी पीछे हैं, जैसे केरल से, तमिलनाडु से, हिमाचल प्रदेश, इनसे काफ़ी पीछे हैं। इनमें गर्ल का एनरोलमेंट बहुत ज़्यादा हाई है इन सारे स्टेट्स में, केरल, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है सन प्रेफरेंस। देखो हर एक आदमी ये चाहता है कि उसका लड़का अच्छी एजुकेशन प्राप्त करे, लड़की को इतनी प्रेफरेंस नहीं देता। वो चाहता है कि उसका लड़का प्राइवेट स्कूल में पढ़े, बेटर स्कूल में पढ़े, बेटर क्वालिटी के साथ पढ़े, लेकिन लड़की को वहीं कम प्रेफरेंस दी जाती है पुअर फैमिलीज में, समझ रहे हो।
वेरियस गवर्नमेंट एफर्ट हैं जो गवर्नमेंट ने प्रयास किए हैं वुमेन एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए, वो कौन कौन से हैं? पहला है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम। ये स्कीम लॉन्च की थी। इसमें यह था जो डिक्लाइनिंग चाइल्ड सेक्स रेशो है, यानी कि ऐसा होता है कि लड़कियों को पेट में मरवा देते हैं भाई साहब अबॉर्शन करवा के, उसको रोकना था। बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ यानी कि प्रोपागेटिंग एजुकेशन, लड़कियों को एजुकेशन भी प्रोवाइड करनी करनी थी और उनका प्रोटेक्शन करना था गर्ल का इस स्कीम के अंदर। नेक्स्ट है digital gender atlas, ministry of human resource development ने, जिसका अब नाम है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, शिक्षा मंत्रालय। इस मंत्रालय ने डिजिटल जेंडर एटलस क्रिएट किया ताकि गर्ल एजुकेशन को प्रमोट किया जा सके डिजिटली भी, ऑनलाइन भी। नेक्स्ट है national scheme of incentive to girl for secondary education. Secondary education में दसवीं क्लास तक जो ड्रॉप आउट क्या है, दसवीं क्लास में ज़्यादा हो जाता है कि दसवीं क्लास तक आते आते लड़की स्कूल छोड़ देती है। इस ड्रॉप आउट को रोकने के लिए, रिड्यूस करने के लिए ये स्कीम चलाई गई ताकि गर्ल चिल्ड्रन को सेकेंडरी एजुकेशन प्रोवाइड की जा सके और सेकेंडरी एजुकेशन में एनरोलमेंट उसका किया जा सके। नेक्स्ट है सर्व शिक्षा अभियान। ये चलाया था ताकि एलिमेंट्री एजुकेशन में ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन हो सके एजुकेशन में लड़कियों का। इसमें नए नए स्कूल खोले गए सर्व शिक्षा अभियान में, एडिशनल वुमन टीचर अपॉइंट किए गए स्कूल में और सेपरेट टॉयलेट गर्ल्स के लिए बनाए गए जिनकी वजह से लोग अपनी लड़कियों को स्कूल में नहीं भेजते थे। नेक्स्ट टीचर सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम चलाए गए। इसमें एडिशन में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय खोले गए ऐसे एरियाज़ में, बैकवर्ड एरियाज़ में जहाँ पे एजुकेशन एजुकेशन सिस्टम कमज़ोर था और जहाँ पे स्कूल वगैरह नहीं थे, वहाँ पे ये स्कूल खोले गए स्पेशली लड़कियों के लिए। नेक्स्ट लॉन्च किया गवर्नमेंट ने राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान। ये सेकेंडरी स्कूल में जो ड्रॉप आउट होता था उसकी क्वालिटी को, एक तो ड्रॉप आउट को रोकने के लिए और एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए खोला गया सेकेंडरी लेवल पे, यानी कि दसवीं के लेवल पे। इसमें क्या है, जो भी जेंडर बैरियर है या सोशियो इकोनॉमिक बैरियर है, डिसेबिलिटी बैरियर है, इनको रिमूव करना था इस स्कीम के जरिए। यानी कि लड़का लड़की में जो भेदभाव होता है या फिर डिसेबिलिटी की बाधा होती है उसको ख़त्म करने के लिए स्कीम चलाई गई। नेक्स्ट है उड़ान। ये सीबीएसई का एक प्रोग्राम है उड़ान। फ्री ऑनलाइन कोर्सेज इसमें दिए जाते हैं गर्ल्स स्टूडेंट्स को क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए, इलेवन ट्वेल्थ के लिए दिए जाते हैं ताकि उन्हें कोई भी रिसोर्स की कोई प्रॉब्लम ना हो। ऑनलाइन सारा उन्हें मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है central board of school education के द्वारा। उड़ान स्कीम लॉन्च की थी ये ताकि गर्ल्स का इलेवेंथ और ट्वेल्थ में ज़्यादा से ज़्यादा इनरोलमेंट रहे।
नेक्स्ट एक लॉन्च किया स्टेम एजुकेशन। स्टेम का मतलब है science and technology, engineering and math. देखो गर्ल को इन सारी फील्ड में कम प्रायोरिटी दी जाती है। गर्ल को क्या है, जनरली आर्ट वगैरह से पढ़ाया जाता है, बीए वगैरह से, समझ रहे हो। तो गर्ल में भी ज़्यादा इनका इंटरेस्ट बढ़े, साइंस से पढ़ें, टेक्नोलॉजी से, इंजीनियरिंग करें, मैथ से पढ़ें, इसके प्रमोट करने के लिए स्टेम एजुकेशन को प्रमोट किया जा रहा है गर्ल्स में, ताकि उनका आईआईटी में, Indian Institute of Technology, National Institute of Technology NIT में उनका एनरोलमेंट हो सके, एडमिशन ले सकें। तो ये सारे कदम उठाए गवर्नमेंट ने।